हेलो एवरिवन, वेलकम बैक टो आर चानल, स्वीट होम किचन एसेच की आज की हमारी रेसिपी है वेनीला मैंगो पॉपसिकल इस वीडियो को एंट तक जरूर देखे और अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और शेर जरूर करें तो आए इसे बनाना शुरू करते हैं इसे बनाने के लिए हाफ कप विप्ट क्रीम, वन बाई थर्ड कप चिल्ड मिल्क, वन फोर्थ कप मिल्क पाउडर, एक आम, वेनीला एसेंड्स, छीनी, आइस क्रीम बनाने का कोई भी तरह का मोल्ड, तो आए इसे बनाना शुरू करते ह एक बाउल में विपिंग क्रीम ले अगर आपके पास विपिंग मशीन न हो तो आप इस तरह का हैंड मिक्सर भी यूज कर सकते हैं हमने हाम पर विसकर की मदद से इसे लो टू हाई स्पीड पर विप किया है अब इसमें हाफ टी स्पून वनिला एसेंड्स आड़ करें मिल्क पाउडर आड़ करें थंडा दूद आड़ करें अब इसे एक स्पाचुला की मदद से अच्छे से मिक्स करें अब इसे फिर से विप करके लंप्स निकाल लें अब ये अच्छी तरह से विप हो चुकी है अब इसे किसी भी आईस क्रीम मोल्ड में फिल करें तयार किया हुआ क्रीम मोल्ड में आड़ करें इसे इस तरह से टाप करें इसे फुल न फिल करें इसे त्री फोर्थ ही फिल करें अब इस पे लिड लगा कर पॉप स्टेक लगाएं इसी तरह बाकी के लिड भी लगा लें एक्स्ट्रा वेनिला आईस क्रीम को एक कंटेनर में डाल कर फ्रीज कर लें अब इस पर लिड रख कर इसे ओवरनाइट फ्रीज करें मैंगो पॉप सिकल बनाने के लिए मैंगो को रफली चॉप करके मिक्सी के जार में आड करें इसमें 2 टेबल स्पुन चीनी आड करें इसमें 2 टेबल स्पुन पानी आड करें अब इसे ग्राइन करके एक थिक पेस्ट तयार करें अब आईस्क्रीम के मोल्ड में एक टेबल स्पून जितना ग्राइन किया हुआ मैंगो आड़ करे, इसे वैनिला आईस्क्रीम बनाने के 8 से 10 घंटे बाद बनाए, हमारी वैनिला आईस्क्रीम फ्रीज हो चुकी है, अब हम इसे मोल्ट में से निकालेंगे, अब इस वैनिला आ हमारी mango vanilla popsicle freeze करने के लिए तयार है अब इस पर lid place करे और इसे overnight freeze करे overnight freeze करने के बाद हमारी ice creams तयार है popsicle को निकालने के लिए इसे 2 second पानी में dip करे mold को इस तरह से पानी में dip करके निकाल ले ऐसा करने से हमारी ice cream जल्दी से निकल जाएगी देखिए हमारी popsicles तयार है हमारी mango vanilla popsicle तयार है अगर आपको हमारी recipe पसंद आई हो तो इसे like और share जरूर करे तक यू फो वाचिए ओचिए अबच्छिए और चानल